दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ विरासत हेरिटेज विलेज में। जी, मैं एक गाड़ी में बैठी हूँ जो सौ साल पुरानी है। मैं महसूस कर रही हूँ कि कभी मेरे दादा परदादाओं ने इसे चलाया होगा। मैं उस स्वर्णिम अतीत को भी याद कर रही हूँ और महसूस कर रही हूँ। ऐसा बहुत कुछ है विरासत हेरिटेज विलेज में, तो जल्दी कीजिएगा, आइए और अपनी हरियाणवी संस्कृति के दर्शन कीजिए। कुरुक्षेत्र जिले के गांव मसाना में स्थित विरासत हेरिटेज विलेज में हरियाणा के सांस्कृतिक और गौरवशाली इतिहास को देखने के लिए काफ़ी संख्या में पर्यटक पहुंच रहे हैं। अहम बात यह है कि पर्यटकों में युवा भी रुचि के साथ हरियाणा के प्राचीन धरोहरों को देखकर खुश हो रहे हैं। कोई यहाँ पर सेल्फी ले रहा है तो कोई यहाँ पर सौ साल से ज़्यादा पुराने हल को देखकर अपने पुरखों को याद कर रहा है। वहीं विरासत हेरिटेज विलेज में पुराने बर्तन, चरखे, लालटेन, सदियों पुराने बाट और न जाने क्या क्या ऐसा सामान पड़ा है जिसे देखकर आप सहज ही विरासत हेरिटेज विलेज की तारीफ करते नहीं थकेंगे। आइए मिलते हैं यहाँ पहुँचे पर्यटकों से और जानते हैं कि उन्हें यहाँ आकर कैसा लगा।
मेरा जन्म 1974 के दशक का है। 1974 में पैदा होने के बाद जो चीज़ें हमने उस टाइम गांव में रहते हुए देखी और उसके बाद वो लुप्त हो गई थी, आज विरासत में आने के बाद एक बार फिर हरियाणवी अपनी फीलिंग आई कि ये सारी चीज़ें आज भी मौजूद हैं। हम तो ये सोच रहे थे कि शायद ये ख़त्म ही हो चुकी होंगी, लेकिन डॉक्टर साहब ने इनको एक एक इकट्ठा करके और हमारे सब के लिए और युवा पीढ़ी को एक मैसेज दिया है कि आज हमारा जो हरियाणा एक भूलता जा रहा था अपने कल्चर को, आज उस हरियाणा कल्चर को दोबारा से जीवित कर दिया। वही ये पता ही नहीं बच्चों को बनते कैसे हैं, जो गजनी और गत्ते के साथ या उनके जितना भी वो मटेरियल इकट्ठा होता था, रद्दी होती थी, उस सारे को उसमें दबा के और उस तरीके से तैयार किए जाते थे। और बहुत सारी जो चीज़ें, चरखे हैं, बाट हैं, छाप है, इधर जितने पानी निकालने के डोलू, जब पहले उस टाइम में कुएं में अरहट चलते थे तो ये पानी खेतों में देने के लिए और डोलियाँ वो सारी दिखाई इन बच्चों को। मैंने एक क्या पूछने लगी बेटी कि वो क्या है ये जो ईंडी थी, तो ईंडी जो है वो नई दुल्हन जब लेके आती थी तो उसका पता चलता था, पानी लेने जब जाती थी ये नई दुल्हन है, उसके अंदर बड़ी खिली हुई और अच्छी रंग बिरंगी। और जितने भी हमारे औजार हैं खेती से संबंधित, जितने उस टाइम के पहिए, और ये मतलब लगता है कि वाकई एक चीज़ को संजो के इन्होंने दोबारा से हमारे युवाओं को एक जो हरियाणवी कल्चर है उसके बारे में जानकारी दे के और उसको दोबारा से जीवित कर दिया है।
अभी जैसे पापा ने बताया कि हमारे हरियाणवी कल्चर है तो मुझे भी देख के बहुत अच्छा लगा यहाँ पे और बहुत एक्साइटेड फील कर रही हूँ मैं अभी, क्योंकि जैसे अभी जो हिंडी है या जो पानी निकालने वाले हैं, एक्चुअली मैंने पहले कभी देखे नहीं है, बट यहाँ आके मुझे बहुत अच्छा फील हो कि हाँ मैंने अपने हरियाणा का कल्चर देखा। और आजकल ना एक्चुअली में आ, लोग हरियाणवी कल्चर को भूलते जा रहे हैं, तो ये बेस्ट वे है कि मतलब लोगों को दिखाने का कि हमारा हरियाणा ऐसा था। और मैं मतलब अपने फ्रेंड्स को और यूथ को मोटिवेट करना चाहूँगी कि वो भी यहाँ पे विज़िट करें और अपने हरियाणवी कल्चर के बारे में जानें। और।
अच्छा लगा जो अपना हरियाणवी कल्चर है, पुराने टाइम की चीज़ें हैं, जैसे हल है। ये हल को देख के मतलब इतना इमोशनल, हमारे दादा परदादा जो इतनी मेहनत करते थे, जो बंजर भूमि में मतलब सोना पैदा किया है एक तरीके से।
मैं सोनीपत से हूँ। यहाँ पे आने के बाद ये देखा जी, ये बहुत पुरानी है। दादाजी की इतनी याद आ गई कि दादाजी कैसे मेहनत करते थे। हमारे से आजकल तो ऐसा होता ही नहीं हमारे से, और दादाजी इतनी मेहनत करते थे। आज इनको देखने के बाद दादाजी की बहुत याद आई है कि यहाँ पे दर्शाया जा रहा है कि कितने पुराने सामान यहाँ पे चीज़ रखी गई है।
यहाँ तो आकर जी बचपन सा याद आ गया पहले वाला। हाँ जी, ये नहीं पता भी हाँ जी इतना पुराना सामान मिलेगा देखने में। कई दिन से तैयार थे जी, अपना दो किलोमीटर पर गाँव आया सी, फिर बाद में लगा जी हाँ तो ਨਵੀਂ ਯਾਦਾਂ आ गई पुराने वाली।
मैं यहाँ से, मैंने जब यहाँ के देखा, मैं अभी किसी अपने किसी काम से आ रही थी, तो मैंने यहाँ विरासत हेरिटेज विलेज को देखा कि भाई काफ़ी जो हमारा हरियाणा सांस्कृतिक दर्शन की और हस्तशिल्प हुनर कार्यशाला को देखा, तो मैंने उसमें देखा कि जो हमारी संस्कृति की कुछ चीज़ें लुप्त होती आ रही थी वो आज भी यहाँ पर बरकरार हैं। और उसके लिए मैं सबसे पहले जो विरासत हेरिटेज विलेज है उसको थैंकफुल करती हूँ, उसका धन्यवाद करती हूँ कि आज भी हमारी संस्कृति इतनी पावरफुल है, जिसे लोग पहले भी हमारी पहचान थी कि जो हरियाणा के लोग हैं वहाँ का खाना पाना ही नहीं, वहाँ के लोग परिश्रमी हैं और जो वहाँ की महिलाएं हैं उनमें प्रधानता आज भी है, पहले भी थी। खेतों में जो बढ़ चढ़ कर भाग लेती थी आज भी लेती हैं। और भी कोई भी चीज़ यहाँ पर जितना भी विरासत हेरिटेज विलेज में कुरुक्षेत्र में मैंने देखा कि ज़्यादातर जो भी प्रदर्शनी का सामान है वो ज़्यादातर हमारी महिलाओं के द्वारा ही बनाया हुआ है।
बहुत अच्छा लगा जी, हमें अपना विरासत इतिहास देखकर यहाँ काफ़ी अनुभव हुआ और हम भी यहाँ हरियाणा से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर आकर हमें अपने इतिहास को देखकर बहुत अच्छा लगा। हमें यहाँ कर ज्ञान मिला और कई चीज़ें ऐसी देखने को मिली जिनके बारे में हमें पता भी नहीं था जी। और अभी इतिहास ये जो हमारा कल्चर है लुप्त होता जा रहा है।
दोस्तों, कभी इन लैंप्स के सहारे रेलगाड़ी चलती थी और इसी लैंप से सिग्नल दिए जाते थे, लेकिन आज का युग बदल चुका है। जो रेलगाड़ी है वो बिजली से चलती है और सिग्नल सब डिजिटल हो चुके हैं, लेकिन विरासत हेरिटेज में जो अतीत है वो आज भी चमक रहा है इस लैंप के रूप में। दोस्तों, अगर शक्ति है आपके साथ तो जमाना देता है आपका साथ, और ऐसी ही भारतीय और हरियाणवी संस्कृति को जीवंत कर रहे हैं डॉक्टर महासिंह पूनिया। क्या है उनके प्रयास, आइए जानते हैं।
सर, B Positive News में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
सारा ने राम राम भाई, नमस्ते। राम राम, मैं दूध मिला था, नमस्ते, मैं चाह पानी, ये सूखी आया लो है, कुछ नहीं आनी जानी।
सर बताइए, दस दिन का जो ये आयोजन हुआ उसमें जो आपका प्रयास रहा उसको किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, गीता जयंती 2021 के अवसर पर विरासत हेरिटेज विलेज में एक हरियाणा सांस्कृतिक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया और ये आयोजन उम्मीद से बहुत ज़्यादा सफल रहा और ये 19 तारीख तक, रविवार तक ये चलेगा। और इसमें अब भी स्कूल से, कॉलेज से बच्चे आ रहे हैं, युवाओं के लिए विशेष आकर्षण का केंद्र बना हुआ है और यहाँ पर हरियाणवी खान पान के भी दर्शन होते हैं और इसके साथ हरियाणवी संस्कृति के जो अलग अलग रंग हैं, अलग अलग रूप हैं, वो यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। हमने सोचा नहीं था कि इतने शॉर्ट टाइम में, इतने छोटे स्पैम में इस तरीके की भीड़ को हम आकर्षित कर पाएंगे, लेकिन जिस तरीके से मीडिया के साथियों ने हमारा सहयोग दिया और हम काफ़ी हद तक इसमें सफल रहे और बहुत से ऐसे हर रोज़ की रोज़ हज़ारों की संख्या में लोग यहाँ पर आ रहे हैं और हरियाणा की जो संस्कृति है उसके दर्शन कर रहे हैं। वास्तव में युवा युवा पीढ़ी विशेष रूप से इसलिए आकर्षित हो रही है, उन्होंने ये चीज़ें कभी देखी नहीं है। हरियाणा के परिवहन के साधन यहाँ हैं, फुलझड़ी यहाँ है और हल यहाँ है, बिलाई और कांटे यहाँ हैं, टांगड़ी और जे, जेड़ी यहाँ पर हैं और इसके साथ ही ईंडी यहाँ है, बिजड़े यहाँ हैं, मेरा डोल कुएं में लटका है वो डोल यहाँ पर है और इसके साथ ही बाट के पूरे भारत की जो बाट की रियासत का इतिहास है वो यहाँ पर है। इतना ही नहीं, हरियाणा हरियाणा ने नहीं बल्कि बल्कि पूरे भारत की जो पगड़ी है वो उस, उसकी विविधता यहाँ पर देखने को मिलती है। ये और जुलाहे की परंपरा यहाँ पर है, पेपर मैसी से बनी हुई सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई हैं और ये सिलसिला निरंतर जारी है और आने वाले दिनों में मुझे लगता है कि इसके और ज़्यादा सकारात्मक जो परिणाम सामने आएंगे। और मैं सभी से आह्वान करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में विरासत हेरिटेज विलेज को देखने के लिए आइए, हम आपके स्वागत के लिए तैयार हैं। हमारी संस्कृति, हमारा ठिकाना विरासत हेरिटेज हरियाणा, गांव का नाम है मसाना और भाई ज़रूर आना विरासत हेरिटेज हरियाणा।
तो ये थे डॉक्टर महासिंह पूनिया, जिन्होंने बताया कि वे हरियाणवी संस्कृति और परंपरा को यहाँ पर किस तरह दिखा रहे हैं। दस दिन का जो ये आयोजन था अब बढ़ा दिया गया है, तो दोस्तों आप देर मत कीजिए और हरियाणा विरासत हेरिटेज में आकर अपनी संस्कृति के दर्शन कीजिए। कहते हैं कि दर्पण कभी झूठ नहीं बोलता, ऐसा ही दर्पण बना है विरासत हेरिटेज विलेज। विरासत हेरिटेज विलेज की जो परंपरा है वो अपने स्वर्णिम इतिहास को बार-बार दोहरा रही है। यहाँ पर गर्व कीजिए अपनी हरियाणवी संस्कृति का, जो प्राचीन काल से चलती आ रही है, लेकिन कुछ समय के लिए वो विलुप्त सी हो गई थी, लेकिन इसे जीवंत करने का जो कार्य है वो विरासत हेरिटेज में चल रहा है। तो आप भी आइए विरासत हेरिटेज विलेज में और अपनी स्वर्णिम परंपरा और संस्कृति का आनंद उठाइए। B Positive News के साथ नगेंद्र शर्मा।